हेलो दोस्तों, मैं हूं सफल और आप देख रहे हैं सफल वीलॉग। दोस्तों, ऐसा कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल के माध्यम से यूपी सीईटी entrance exam से जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट मिलती रहती है। तो जो आपके डाउट आते हैं प्रीवियस वीडियोस में, इस वीडियो के जरिए, इस q n a session के जरिए आपका जो भी डाउट है वो क्लियर करने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले मैं इस q n a की शुरुआत करूँ उससे पहले मैं बता दूँ, UPCET admit card से जुड़े जो आपके क्वेश्चन हैं कि admit card कब जारी होंगे, तो मैं आपको बता दूँ सारे जो ऑफिशियल सोर्सेज हैं, चाहे AKTU का ट्विटर हैंडल हो, UPCET की ऑफिशियल वेबसाइट हो, कहीं भी जाकर मैंने सारी जगह चेक कर लिया, आप भी चेक कर सकते हैं जाकर, कहीं भी admit card से जुड़ा कोई भी अपडेट सामने निकल के नहीं आया है। तो admit card से जुड़ा जुड़ा अगर कोई भी अपडेट नहीं आया तो मैं आपको बता दूं कि admit card को लेकर अभी कोई भी चीज़ें साफ नज़र नहीं आ रही हैं कि admit card आज रात तक जारी हो सकता है या शाम तक जारी हो सकता है या नहीं। साढ़े छः तो बज ही गए हैं, आप जारी कब होगा इसका कोई भी अता पता नहीं है। तो साथ ही साथ आपसे यही रिक्वेस्ट रहेगी, admit card से जुड़े आप क्वेश्चंस मत पूछिएगा, क्योंकि मैं आपको बता दूं जब भी admit card आएगा, जिस तरह से डेट शीट मैंने जारी की थी सबसे पहले, उसी तरह admit card को भी कोशिश यही रहेगी कि आप तक सबसे पहले जानकारी पहुंचा दूं। साथ ही साथ चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और मैं बता दूं UPCET exam के बहुत सारे लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मांगते रहते हैं, बार बार मैं उनको एक एक लोगों को जवाब देता हूं। फिर से सुन लीजिएगा, UPCET exam के जो MC और बी फार्मा के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डले हुए हैं, पीडीएफ फॉर्म में डाल रखे हैं। telegram channel की जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जाकर आप ज्वाइन कर लीजिएगा और आपको पेपर वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, आसानी से आपको मिल जाएंगे। और सिलेबस से रिलेटेड वीडियोस, बेस्ट कॉलेज से related videos, MCA, B pharma और अदर कोर्सेज की डाल रखी है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी लिंक मिल जाएंगी। telegram channel को ज्वाइन कर लेना। पर्सनली कोई डाउट है Instagram पर सफल व्लॉग को सर्च करके इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Instagram अकाउंट की लिंक दी हुई है, वहां से जाकर फॉलो कर लेते हैं। तो इस q n a की शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में अगर आप नए आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। तो हम सीधे आपके क्वेश्चंस के जवाब देते हैं। दोस्तों सीधे पहले comment की तरफ बढ़ते हैं। ऋतिक कुमार कह रहे हैं, सर बीटेक लिटिल एंट्री में एडमिशन के लिए कितने नंबर चाहिए होंगे? एससी कैटेगरी 400 में से 400 में से आपको 75 नंबर चाहिए होंगे। जैसा कि आप जानते हैं 20% एस सी एस टी और 25% जनरल और ओबीसी, यानी पचहत्तर परसेंट, पचहत्तर नंबर आपको चाहिए होंगे एस सी एस टी हैं अगर आप, और 100 नंबर चाहिए होंगे जनरल ओबीसी हैं 400 में से। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आदित्य सिंह कह रहे हैं, सर क्या हमें क्वेश्चन पेपर घर के लिए ले जाने को मिलेगा as per mode is online, as paper mode is online. तो मैं आपको बता दूं, पेपर मोड अगर ऑनलाइन है तो कंप्यूटर घर पे थोड़े ना ले जाओगे, है ना। तो पेपर आपको जब मिलेगा ही नहीं, ऑनलाइन है सारी चीज़ें, तो आपको पेपर घर ले जाने को कैसे मिल जाएगा? या फिर आप फ़ोटो थोड़े ना फ़ोन ले जाओगे कि फ़ोटो खींच लोगे, तो वो सारी चीज़ें नहीं होंगी। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। राहुल मौर्य कह रहे हैं, सर admit card जब भी आएगा तो उसे देखने के लिए क्या क्या चाहिए? उसको देखने के लिए क्या क्या चाहिए आपको? मोबाइल साथ में रखिएगा, जीमेल आईडी साथ में रखिए, एप्लीकेशन नंबर साथ में रखिए, फॉरगेट पासवर्ड कर दीजिएगा अगर भूल गए हैं तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है। आप जब admit card आएगा सब आप खुद से कर सकते हैं। और मैं आपको इस वीडियो, एक वीडियो के जरिए ज़रूर बताऊंगा आगे अगर admit card जब भी जारी होगा तब। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पंकज कुमार कह रहे हैं, couseliling के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, प्लीज़ बताइए। आज मैंने डाल दिया वीडियो, जाकर ज़रूर देख लेना। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सर मैं पूछ रहा हूँ बी फार्मा के लिए बीटेक के लिए नहीं। हाँ तो मैंने बी फार्मा के लिए बताया, धोखे से बीटेक भूल गया, आपको समझ में आ गया होगा। 150 नंबर जनरल वालों के लिए चाहिए हैं बी फार्मा में। अमन कह रहे हैं भाई थोड़ा जानकारी दे देते आप ऑनलाइन एग्ज़ाम के बारे में। मैंने एक वीडियो डाल रखी है ऑनलाइन एग्ज़ाम का, वो भी ऑफिशियल जो सोर्सेस थे उनके द्वारा, ऑफिशियल जो आपको एनटीए द्वारा नोटिस जारी हुआ था उसके आधार पर जो कुछ जानकारी थी हमने आप तक पहुंचाने का प्रयास करा है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑनलाइन एग्ज़ाम की लिंक दी हुई है, किस प्रकार से आपको ऑनलाइन एग्ज़ाम देना होगा, वीडियो डाल रखी है, जाकर देख लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ओम जोशी कह रहे हैं भैया थैंक यू फॉर एवरीथिंग. यार ये यूपीसीटी का पेपर देने के बाद कॉलेज की नॉर्मल फ़ीस से कम होती है क्या यूपीसीटी के बाद वाली फीस? क्वेश्चन समझ में नहीं आया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ताबिश खान कह रहे हैं भाई क्या यूपीसीटी बी फार्मा में एफडब्ल्यू सीट है? यूपीसीटी बी फार्मा में एफडब्ल्यू सीट प्रीवियस ईयर की बात करें, काउंसलिंग के टाइम आती है, प्रीवियस ईयर में तो थी, इस साल का मुझे अभी मैं बता कैसे सकता हूँ। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। गौरव पांडे कह रहे हैं भाई डेट कन्फर्म है कि पाँच और छः को। भाई ऑफिशियल नोटिस जारी हुआ है कि पाँच और छः तारीख को एडमिशन जो पेपर है वो होंगे, आपके जो एग्ज़ाम है वो होंगे। तो पाँच और छः तारीख फिलहाल कन्फर्म है। नया कोई नोटिस आता है admit card से रिलेटेड तो चैनल पर बने रहेंगे, तो आप तक हम जानकारी पहुंचाते रहेंगे। कुमार जय कह रहे हैं भाई यूपीसीटी का एग्ज़ाम क्लियर होने के बाद किसी कॉलेज में scholarship बेसिस एडमिशन मिल जाएंगे। भाई किसी भी कॉलेज में हो scholarship फॉर्म भरने का आपको अधिकार होता है, अब मिलेगा या नहीं मिलेगा, आप एलिजिबिलिटी पूरी करते हैं scholarship की नहीं, वो सरकार के ऊपर है, आपको देगी या नहीं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देव श्रेय कह रहे हैं when admit card is going to release, do you have any idea? भाई आज या कल रोज़ यही कह सकता हूँ, क्योंकि admit card जब आ ही नहीं रहे, कोई ऑफिशियल डेट ही नहीं है, तो मैं यही बोलूँगा आज आ सकते हैं, कल आ सकते हैं, आज शाम तक आ सकते हैं, और मैं क्या ही बोलूँ। निधि मिश्रा कह रही हैं एमसीए में कितने फॉर्म फिलअप किए गए हैं? अकॉर्डिंग टू प्रीवियस ईयर मैं बता दूं सात से दस हज़ार ग्यारह हज़ार फॉर्म ही फिल किए जाते हैं एमसीए के लिए। अबे कह रहे हैं बीटेक में एडमिशन के लिए गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ी कितनी होती है? भाई फ़ीस के बारे में बहुत सारे कॉलेजेस हैं, अलग-अलग फ़ीस होती है, तो ये सारी बातें आपको एडमिशन के जब आप इस एग्ज़ाम को दे आएंगे और क्वालिफाई कराएंगे तब आप नेट पे सर्च भी कर सकते हैं, तो आपको ज़्यादा बेहतर जानकारी मिलेगी। बाकी मैं अगर टाइम बचता है इन सारी चीज़ों से तो डालूँगा आपसे जुड़ी हुई जानकारी, बीटेक लीड से जुड़ी जानकारी ज़रूर डालूँगा। रोशनी जायसवाल कहें thank you so much for your hard work for us. धन्यवाद जी रोशनी जायसवाल जी, आप ऐसे ही हमारे लिए सपोर्ट करते रहिए और ऐसे ही हमें वॉच करते रहिए, वीडियोस को देखते रहिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एम ए स्टेटस वाला कह रहे हैं हमारे अप्रैल में यूपीसीटी फॉर्म फिल किए किया था, हमने अप्रैल में यूपीसीटी फॉर्म फिल किया था, डेट आगे आगे आ गई वही चलेगी। भाई आपका क्वेश्चन कुछ ऐसे लोग बड़ा क्वेश्चन लिखने के चक्कर में अपना सही से नहीं लिख पाते हैं, तो प्लीज़ क्वेश्चन को सही से लिखा करिए जिससे हम पढ़ पाएँ, है ना। तो क्योंकि q n a जब हम ले रहे होते हैं तो उसमें भी फिर प्रॉब्लम आ जाती है, फिर कुछ लोग कहते हैं आपने सही से पढ़ नहीं पाया, तो इस चीज़ को समझिए। विनीता राय कह रहे हैं यूपीसीटी एमबीए का प्रीवियस ईयर का पेपर प्रोवाइड करा दीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में MCA जो telegram channel की लिंक दी है वहाँ पे जाके MCA के पेपर डले हुए हैं, वही एमबीए के पेपर है। प्रीवियस ईयर में MCA और एमबीए एक साथ होता था, तो वो पेपर आप डाउनलोड करके ले सकती हैं, हेल्प मिलेगी। रागनी पांडे कहें सर एक अच्छे कॉलेज पाने के लिए बी फार्मा में मिनिमम मार्क्स, एक अच्छा कॉलेज आपको 300 प्लस में मिल सकता है, और आपको बता दूँ गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए 350 360 आपको लाने पड़ेंगे, है ना। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ओम प्रकाश मौर्य कह रहे हैं admit card जैसे ही आता है आप इन्फॉर्म कर दीजिए। बिल्कुल इन्फॉर्म करेंगे, जब भी आएगा सबसे पहले हम डालने का प्रयास करेंगे, कोशिश हमारी यही रहती है जानकारी सबसे पहले यूट्यूब पर डालें, और कुछ बार सफल भी होते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आनंद यादव कह रहे हैं बी फार्मा के प्रीवियस ईयर पूरा सॉल्व करा दो। भाई मैं बहुत बार जानकारी आप तक पहुंचा चुका हूं, बी फार्मा का एक तो टीचर नहीं हूं, ना ही स्टूडेंट। अगर स्टूडेंट भी एक बार होता तो मैं आप तक कुछ पहुंचा पाता, ना स्टूडेंट हूँ ना टीचर हूँ, तो आप तक पेपर सॉल्व करने की बात कैसे उठ सकती है। रितेश यादव कह रहे हैं भाई ओ एम आर सीट पर एग्ज़ाम होगा या कंप्यूटर पर? मैं बहुत बार बता चुका हूँ कंप्यूटर पर ही एग्ज़ाम होगा, ऑनलाइन मोड में एग्ज़ाम होगा, तो आप समझ पा रहे होंगे कंप्यूटर के सामने बैठकर ही एग्ज़ाम देना होगा। खुशी दीक्षित कह रहे हैं सर बी फार्मा के लिए कट ऑफ क्या है? बी फार्मा के लिए कट ऑफ मैं बता दूं आपको 150 प्लस टारगेट करने होंगे। आकांक्षा सर सिंह कह रही हैं thank you so much again, मेरा नाम वीडियो में आ गया। धन्यवाद आकांक्षा जी, ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा। अश्विनी सैनी कह रहे हैं सर मॉक टेस्ट कब स्टार्ट होगा बी फार्मा entrance exam? भाई अब तो admit card का भी अता पता नहीं है, मॉक टेस्ट तो दूर की बात रही। पीपी व्यू कह रहे हैं इनकम सर्टिफिकेट पेरेंट्स का होता है, हम लोगों का नहीं। जैसा कि प्रीवियस वीडियो में जिक्र मैंने ये किया था कि जो आपके इनकम सर्टिफिकेट हैं आपको बनवाना पड़ेगा, तो मैंने कहा आपको इनकम सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा। जैसे मुझसे अभी आपके निकल गया, उस वीडियो में नहीं निकला था हालांकि, मगर मैं बताना चाहता हूँ जब मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स बनवाने होंगे, तो मैं ये भी कहूँगा नहीं कि आपको इनकम सर्टिफिकेट भी बनवाना होगा। तो कुछ लोगों ने ये, कुछ लोगों ने क्या एक ही बंदे ने ये बात पकड़ के बैठ गया कि इनकम सर्टिफिकेट पेरेंट्स, भाई ट्वेल्थ पास आउट हो, भाई बीएससी ग्रेजुएट हो, और बहुत सारे लोग बीबीए होंगे और ग्रेजुएट कर चुके हो, तो इन सारी चीज़ों को तो यार कॉमन सी बात है, इनको तो आप ध्यान में रखते हुए होगे। अगली बार से मैं बिल्कुल बच्चों जैसी जानकारी दूं तो फिर आपको भी शायद पसंद ना आए, बहुत सारे लोगों को ना पसंद आए। मैं यही कहूँगा ना कि आप सबको ये सब सर्टिफिकेट्स बनवा लेने चाहिए, और आप लेखपाल के पास जाएंगे या वकील के पास जाएंगे आपको खुद पता चल जाएगा ये सारी चीज़ें। तो ये सब comment के जरिए आप बताएंगे क्या यार अच्छा चीज़ें नहीं लगती हैं। अब कुछ लोग मुझसे comment के जरिए पूछ रहे हैं भाई मुझे खुद का बनवाना पड़ेगा कि फादर का? भाई आपकी इनकम है कि आप बनवा सकेंगे इनकम सर्टिफिकेट, तो समझिए बात को, फादर का ही इनकम सर्टिफिकेट बनवाएंगे। I hope आपके सारे डाउट क्लियर करने का प्रयास करा। अगर ये वीडियो पसंद आई और ऐसे ही q n a चाहिए तो इस वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और शेयर करना हमारी वीडियो को। Thank you for watching this video.